रूस और चीन से बढ़ते खतरे के मद्देनजर अमेरिका ने भी हाइपरसोनिक मिसाइल बनाने की कवायद शुरू कर दी है। मौजूदा दौर में अमेरिका के रूस के साथ संबंध बेहद निचले स्तर पर आ चुके हैं। वहीं चीन से भी लगातार दक्षिण चीन सागर को लेकर उसको धमकी दी जाती रही है। इसके मद्देनजर अमेरिकी वायुसेना इसके विकास पर करीब एक बिलियन डॉलर खर्च कर रही है। इसके लिए Lockheed Martin को करीब 928 मिलियन डॉलर का कॉन्ट्रैक्ट भी दिया गया है। ये मिसाइल आवाज की गति से भी तेज चलने में सक्षम होती है। Hypersonic conventional strike weapon programme की दिशा में ये बड़ा कदम है। अमेरिका इसके अलावा टैक्टिकल बूस्ट ग्लाइड प्रोग्राम भी तैयार कर रहा है। ये डार्पा की मदद से तैयार किया जा रहा है। ये दोनों ही एक एडवांस प्रोटोटाइप विकसित करने में लगे हैं, जिन्हें अमेरिकी जेट के जरिए छोड़ा जा सकेगा। आपको बता दें कि भविष्य में हाइपरसोनिक मिसाइल जंग का रुख बदलने में काफी अहम भूमिका।